हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल automation fever में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि excel vba में एरर हैंडलिंग का यूज कैसे करते हैं। सबसे पहले ये बात करते हैं कि एरर हैंडलिंग क्या है और इसका यूज क्यों करते हैं। सो, अगर सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो एरर हैंडलिंग एक टेक्निक है जिसकी मदद से हम जब हमारा vba का कोई प्रोग्राम रन होता है तब अगर कोई run time error आती है तो उसको हैंडल कराते हैं ताकि हमारे ऑटोमेशन का नॉर्मल फ्लो बना रहे और किसी एरर की वजह से vba का कोड रन होते होते बीच में ही ना स्टॉप हो जाए। नॉर्मली vba में errors तीन टाइप की होती है। पहली होती है सिंटैक्स एरर, दूसरी कंपाइल टाइम एरर और तीसरी run time error. चलिए एक एक करके तीनों एरर टाइप्स को उठाते हैं और इनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले सिंटैक्स errors के बारे में बात करते हैं। आप यहाँ पर डेली नाम की एक वर्कशीट देख पा रहे होंगे। हम क्या करने वाले हैं, इस सीट को एक्टिवेट करने का एक लाइन का vba का कोड लिखते हैं। हम लिखते हैं worksheets collection, control space की प्रेस करके इंटेलिजेंस लिस्ट को ओपन करते हैं, फिर यहाँ से वर्कशीट्स कलेक्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं और ब्रैकेट लगाने की बजाय यहाँ पर हम लिखते हैं डबल कोट, उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद वर्कशीट का नाम जो कि है डेली, फिर हम डबल कोट बंद करते हैं, उसके बाद ब्रैकेट को बंद करते हैं और लिखते हैं एक्टिवेट। यहाँ पर मैंने जानबूझ के ब्रैकेट से पहले डबल कोट लगाया है। अब अगर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ तो देखते हैं क्या होता है। हमारी vba की कोड वाली लाइन रेड हो गई और vba editor ने एक डायलॉग बॉक्स ओपन करके हमको इन्फॉर्म किया कि आपकी इस vba की लाइन में सिंटैक्स एरर है। सिंटैक्स errors वो errors होती है या तब आती है जब हम vba के कोड को लिखने में ग्रामर की कोई गलती कर देते हैं। अब यहाँ पर ग्रामर से मेरा मतलब इंग्लिश की ग्रामर नहीं है। जैसे कि आप जानते हैं vba एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो इसका कोड लिखने के लिए vba ने हमको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन दिए हैं। अगर हम अपना कोड उन रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग नहीं लिखते हैं तब ये सिंटैक्स एरर हमारे कोड में आती है। अगर आप ये चाहते हैं कि जब भी आपके प्रोग्राम में कोई सिंटैक्स एरर हो तो ये जो पॉपअप वाली विंडो ओपन हो रही है ये ओपन ना हो। Syntax error dialog box disable करने के लिए हम जाएंगे टूल्स मेन्यू के अंदर, इसमें हमको जाना है ऑप्शंस में और यहाँ पर एडिटर टैब के अंदर ये जो पहला ऑप्शन है ऑटो सिंटैक्स चेक, इसके आगे चेक बॉक्स लगा है, इसको अनचेक कर देना है, ओके के बटन पे क्लिक करना है। और अब अगर मैं गलत सिंटैक्स लिख के एंटर की प्रेस करूं तो सिर्फ मेरे vba code की लाइन रेड कलर से हाईलाइट हुई है, कोई डायलॉग बॉक्स ओपन नहीं हुआ है। इवन यहाँ पर आप रेड कलर को भी कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके लिए हम फिर से टूल्स मेन्यू में जाएंगे, ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे और एडिटर फॉर्मेट के अंदर हमको जाना है सिंटैक्स एरर टेक्स्ट में और अगर इसका कलर यहाँ पर मैं मैजेंटा कर दूँ, ओके पे क्लिक करूँ, तो आप देखोगे अब जब भी सिंटैक्स एरर आएगी वो रेड कलर से हाईलाइट होने की बजाय मैजेंटा कलर से हाईलाइट होगी। चलिए अब कंपाइल टाइम एरर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हमने जो सिंटैक्स एरर कर रखी है इसको सही कर देते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए वर्कशीट्स कलेक्शन से मैं एस लेटर को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर वर्कशीट लिख देता हूँ। तो वर्कशीट कीवर्ड VBA में होता है, पर एक सीट को एक्टिवेट कराने के कॉन्टेक्स्ट में इसको हम यूज नहीं कर सकते। और अब मैं इस प्रोग्राम को रन करूं, या ये भी पॉसिबल है कि मैं इसको पहले कंपाइल करा लूं, जो कि मैं करा सकता हूं डिबग मेन्यू में जाके कंपाइल VBA प्रोजेक्ट पे क्लिक करके, तो ये हमको कंपाइल टाइम एरर दे रहा है। वो इसलिए दे रहा है क्योंकि वर्कशीट कीवर्ड तो VBA में होता है, पर उसको हम किसी सीट को एक्टिवेट कराने में यूज नहीं कर सकते। यहाँ पर हमको वर्कशीट्स ही लिखना पड़ेगा। अब अगर इस कोड को मैं डिबग कराऊं तो ये डिबग हो जाएगा, कोई एरर नहीं आएगी। यहाँ पर एक छोटी सी बात आपको जान लेनी चाहिए, जब भी हम अपने प्रोजेक्ट को कंपाइल कराते हैं तब कंपाइलर सिर्फ सिंटैक्स एरर और compile error के लिए ही चेक करता है, रन टाइम errors के लिए चेक नहीं करता है। अब सबसे लास्ट में हम run time error के बारे में बात करते हैं, जिनको ही हैंडल कराना हमारा मेन टारगेट है, क्योंकि कंपाइल टाइम और सिंटैक्स एरर ऐसी errors है जो कि हमारे प्रोग्राम को रन ही नहीं होने देगी। run time errors वो errors होती है जो कि तब आती है जब आपका प्रोग्राम रन हो रहा होता है। अगर रीजंस की बात करें तो काफ़ी सारे हो सकते हैं, जैसे किसी इंटीजर टाइप के वेरिएबल में आप कोई स्ट्रिंग स्टोर करा रहे हैं, किसी ऐसे सीट को आप एक्टिवेट कराना चाहते हैं जो आपकी वर्कबुक में है ही नहीं, किसी ऐसी excel की फाइल को ओपन करा रहे हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो अगर बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में कहें तो हम ये कह सकते हैं VBA का कोड जब कोई ऐसा काम करने जाता है जो वो कर नहीं पाता, तब run time error आती है और हमारा प्रोग्राम वहीं पर पॉज हो जाता है। अब एग्जाम्पल के लिए आप मान लीजिए कि हमारे पास चार सीट हैं, daily, weekly, monthly and seasonal name से, और हम यहाँ पर मुंबई नाम की एक सीट को एक्टिवेट कराने की कोशिश करते हैं, मैक्रो रन करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं, हमारा VBA का कोड मुंबई सीट को एक्टिवेट करने गया जो उसको नहीं मिली, और जब नहीं मिली तो उसने run time error हमको दे दी। ये जो run time error dialog box open हो रहा है ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। इसमें हमको पता चलता है कि किस प्रॉब्लम की वजह से ये प्रोग्राम स्टॉप हुआ है। इसमें सबसे ऊपर एरर नंबर आता है और नीचे उसका डिस्क्रिप्शन होता है।
इन डिटेल की मदद से हम run time error को आगे हैंडल कराना सीखेंगे। आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम सीखेंगे कि इन run time errors को कैसे इग्नोर करा सकते हैं और कैसे हैंडल करा सकते हैं। जाने से पहले एक छोटी सी बात पर आपकी राय जानना चाहेंगे कि आपको लगता है कि हम vba की वीडियोज को कुछ ज़्यादा ही डिटेल में एक्सप्लेन कर रहे हैं और क्या आप चाहेंगे आगे से जो वीडियो बनाएं उसको हम थोड़ा शॉर्ट में एक्सप्लेन करें। अपनी राय से कमेंट बॉक्स के जरिए हमें ज़रूर अवगत कराइएगा। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।